So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं NHPC लिमिटेड के बारे में। सो गाइस, NHPC लिमिटेड में अगर देखा जाए तो बिल्कुल हर दिन यहाँ पर 50 से 60 पैसे तक की बढ़त हमें स्टॉक में नज़र आ रही है। साथ ही बात करें तो स्टॉक में एक बड़ा ब्रेकआउट पॉसिबल है, एक बड़ा ब्रेकआउट मिल सकता है, तो बिल्कुल उस ब्रेकआउट के लिए आपको रेडी रहना है। तो लेवल्स हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और गाइस यहाँ पर शानदार रिटर्न देने की एबिलिटी स्टॉक में है और कई बड़े प्रोजेक्ट्स के ऊपर ये स्टॉक ऑलरेडी काम कर रहा है, कई बड़ी डील्स है। यहाँ पर इसने टाटा पावर को भी कई बड़े प्रोजेक्ट्स दिए हैं, कई बड़े अलायंस है इनके बड़ी-बड़ी कंपनियों के साथ। वही बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो आपको थाउजेंड परसेंट का डिविडेंड देगा, एक हज़ार परसेंट का डिविडेंड वो शेयर देगा। तो डिविडेंड पेइंग स्टॉक के बारे में भी इस वीडियो में बात होगी। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे NHPC लिमिटेड की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस यहाँ पर हम आ गए हैं NHPC लिमिटेड के ऊपर। NHPC लिमिटेड के बारे में इस वीडियो में बात होंगी। अ, बात कर रहे हैं यहाँ पर आप देख सकते हो चौंतीस रुपये पैंसठ पैसे के अराउंड स्टॉक यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आ रहा है। अ, बात करें स्टॉक में रिटर्न्स की तो यहाँ पर पचपन पैसे की एक अच्छी बढ़त आज इस शेयर ने बताई है। 1.61% के हिसाब से स्टॉक में ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। सो, यहाँ पर अगर ऐसे ही चलता रहा तो स्टॉक आने वाले टाइम में जो इसमें लेवल्स हैं, जो टारगेट्स दिए गए हैं बड़े-बड़े फर्म्स की ओर से, हाल ही में आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने 45 के अराउंड का टारगेट भी दिया था और बिल्कुल वो टारगेट अचीव होगा। उसके बीच पीछे एक सिंपल सा लॉजिक है, तो उसके बारे में हम बात होने वाली है। तो यहाँ पर बात कर लें इसके मार्केट कैप की, तो मार्केट कैप के हिसाब से स्टॉक शानदार है। मार्केट कैप स्टॉक का शानदार है, thirty four point eighty nine, eighty one thousand crore का है, thirty four point eighty one thousand crore का मार्केट कैप है। बिल्कुल एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में शेयर आता है। डिविडेंड भी स्टॉक तगड़ा देता है, 5.22% तक का स्टॉक डिविडेंड देता है। साथ ही गाइस बात करेंगे ओपन ए स्टॉक कहाँ हुआ था, thirty four point thirty rupees के अराउंड ये शेयर ओपन हुआ था। Thirty four point eighty rupees के अराउंड का स्टॉक ने एक अच्छा हाई लगाया है। Thirty three point eighty five rupees के अराउंड का स्टॉक में लो भी नज़र आ जाएगा। सो बात कर लें इसके 52 वीक्स के हाई की, तो यहाँ पर 52 वीक्स का हाई thirty seven point sixty rupees का है।
और वही बात कर लें तो यहाँ पर फिफ्टी टू वीक्स का लो तो twenty five point ninety five rupees के, तो यहाँ पर जो थर्टी सेवन का हाई है इसने हाल ही में लगाया था। और यहाँ पर जो लेवल्स हमने, मैंने चौदह रुपये के लेवल्स पे बाय करने के लिए कहा था और वहाँ से स्टॉक ने एक अच्छी रैली बताई थी। तो अब बारी है लेवल्स को देखने की, तो लेवल्स को हम डिस्कस कर लेते हैं गाइस। तो यहाँ पर NHPC के लेवल्स के ऊपर हम आ गए हैं। लेवल्स की बात कर रहे हैं, लेवल्स काफ़ी इजी है। यहाँ पर अगर देखें तो काफ़ी बड़े टाइम फ्रेम पर एक बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पर मिला है फोर आवर के टाइम फ्रेम पर। तो इस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक नीचे की ओर आया था और फिर से इसी लेवल से इसे एक रिजेक्शन भी मिला था। यहाँ पर बिल्कुल एक तगड़ा मोमेंटम ऊपर की ओर शिफ्ट हो जाता, बट यहाँ पर से स्टॉक में एक रिजेक्शन आया है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि स्टॉक में कुछ इस तरीके का ब्रेकआउट मिले यहाँ पर। तो इस पैटर्न को ध्यान से अगर आप देखोगे तो यहाँ पर cup and handle type pattern create हो सकता है और यहाँ से फोर्टी टू रुपीज़ के अराउंड का जो लेवल है वो भी इस ईजी तरीके से अचीव होने वाला है। अब बड़े टाइम फ्रेम की बात करें, यानी हम बात कर रहे हैं फोर आवर टाइम फ्रेम पर से भी कई गुना ऊपर वन मंथ के टाइम फ्रेम पर। वन मंथ के टाइम फ्रेम पर देखें तो स्टॉक में इस पर्टिकुलर लेवल से एक गिरावट नजर आई थी। यहाँ से स्टॉक गिरा था, इस पर्टिकुलर लेवल पे शेयर ने सपोर्ट लिया था, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया था। यही बार दो बार ये स्टॉक सपोर्ट ले चुका था। तो काफ़ी टाइम पहले की मैं बात कर रहा हूँ, ट्वेंटी ट्वेंटी के एंडिंग की मैं बात करूँ तब मैंने इस पर्टिकुलर लेवल पे चौदह रुपये के अराउंड मैंने बाय करने के लिए कहा था और हम क्लियर थे क्योंकि ऑलरेडी ये कई बार सपोर्ट ले चुका था। तो यहाँ से एक रैली थी और बिल्कुल उसके बाद कंटिन्यू एक पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक ने देने स्टार्ट किए हैं। वही बात कर लें तो यहाँ पर पिछले दो साल में ऑलमोस्ट स्टॉक डबल हो चुका है, डबल रिटर्न स्टॉक ने दिए हैं। बट ये जो इम्पोर्टेंट लेवल है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मायने रखता है क्योंकि यहाँ से भी नीचे की ओर आया था, यहाँ से भी नीचे की ओर आया था। तो इस पर्टिकुलर लेवल को अगर इस शेयर ने ऊपर की ओर ब्रेकआउट दे दिया तो यहाँ से 42 क्या 45 या फिर 50 रुपीज़ के अराउंड का भी टारगेट इजी तरीके से अचीव होने वाला है। लेवल्स शानदार हैं, बस आपको पैटर्न्स का ध्यान रखना होगा। पैटर्न भी यहाँ पर शानदार है गाइस, ब्रेकआउट मिलते ही स्टॉक ऊपर की ओर जा सकता है। वही बात कर लें तो यहाँ पर जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े नज़र आ रहे हो कहीं ना कहीं अभी के टाइम, अभी के बात करें तो एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो हम पॉजिटिव हैं और मैंने क्लियरली कहा कि ब्रेकआउट का आपको वेट करना है। और वही बात करें तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े यहाँ पर ज़्यादातर नेगेटिव भी है, बट कहीं ना कहीं नेगेटिव लेवल्स हैं, ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर लोग हैं। सिक्सटी परसेंट लोग स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं, फोर्टी परसेंट लोग स्टॉक में सेल करने के लिए भी कह रहे हैं।
वॉल्यूम की बात करें तो कल के दिन का वॉल्यूम तगड़ा था, वन करोड़ के अराउंड की डिलीवरी स्टॉक में उठाई गई थी। आज की बात करें तो 59 लाख के अराउंड की डिलीवरीज स्टॉक में उठाई बेची गई है। तो यहाँ पर लेवल्स भी हमने इसके जो वॉल्यूम है वो भी हमने देख लिया। अब बात कर लेते हैं हमारे डिविडेंड पेइंग स्टॉक की। जो हमारा डिविडेंड देने वाला स्टॉक है वो है बैंक ऑफ प्रोडक्ट। ऑलमोस्ट यहाँ पर अगर देखें तो थाउजेंड परसेंट तक का डिविडेंड देने वाला है। सितंबर सिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पर इसकी एक्स डेट है गाइस। यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल थाउजेंड परसेंट तक का डिविडेंड है। डिविडेंड कितना दे रहा है ये शेयर? छः सितंबर 2022 एक्स डेट है। फाइनल डिविडेंड दे रहा है बीस रुपये पर इक्विटी शेयर। बीस रुपये पर इक्विटी शेयर आपको डिविडेंड मिल जाएगा। साथ ही बात करें तो स्टॉक का नाम है bank of product India limited. Stock में अगर देखें तो दो सौ अठारह रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड क्लोजिंग देता हुआ ये शेयर आज नजर आया है। नौ रुपये पचहत्तर पैसे तक की बढ़त के साथ स्टॉक ऊपर की ओर आज गया four point sixty seven percent के हिसाब से। तो गाइस यहाँ पर NHPC लिमिटेड को लेकर भी हमने काफ़ी कुछ बातें की, उसके लेवल्स को हमने देख लिया है और साथ ही हमने dividend paying stock bank of product India limited की बात की है जो थाउजेंड परसेंट तक का डिविडेंड आपको देने वाला है। वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.